मूवी की शुरुआत में हमें एक आर्मर ट्रक दिखाया जाता है जिससे बैंक के पैसे ट्रांसफर किए जाने थे, लेकिन तभी ट्रक का रास्ता एक वैन रोक देती है जिसमें से नकाबपोश आदमी बाहर निकल के आते हैं जो बड़ी आसानी से ट्रक ड्राइवर और उसके साथी को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। ऑब्वियसली ये लोग रॉबर्स हैं जो इस आर्मर ट्रक को लूटने आए हैं और फिर वो ऐसा करने में कामयाब भी हो जाते हैं। और जब ये लोग पैसा लेके भागने वाले थे तभी यहाँ पे पुलिस आ जाती है जो इन रॉबर्स को चेज करने लगती है। तो रॉबर्स बैक डोर से एक गैराज में इंटर कर जाते हैं जहां से ये लोग एक कार चुरा के भागने वाले थे, पर तभी यहाँ पे दो पुलिस कार आ जाती हैं जिन्हें देख के मर्सर नाम का रॉबर पुलिस पे अंधाधुंध गोलियां चलाने लगता है। पर अब तक पुलिस वाला कार छोड़ के भाग चुका था, तो मर्सर इन पुलिस वालों पे फायर करता हुआ इन्हें चेज करने लगता है। वहीं गैराज के बाहर पुलिस डिटेक्टिव नाइट और उसका पार्टनर फिट्स आ जाते हैं जो गैराज की तरफ जाने लगते हैं। तो मर्सर इन्हें देख के गोलियां चलाने लगता है जिससे फिट्स को कई गोलियां लग जाती हैं जिससे वो बैडली इंजर्ड हो जाता है। तो नाइट ये देख के डिस्ट्रैक्ट हो जाता है जिसका फायदा उठा के रॉबर्ट्स यहाँ से निकल जाते हैं। इसके बाद फिट्स को हॉस्पिटल ले जाया जाता है। वहीं दूसरी तरफ चारों रॉबर्ट्स एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं और वो प्राइवेट प्लेन लेके ये सिटी छोड़ने वाले थे। तो चलो इन रॉबर्ट्स के कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करा देते हैं। पहला है केसी जो कि क्रू का लीडर है, दूसरा है केसी का बेस्ट बडी माइक, तीसरा है मर्सर जिसने पुलिस पे गोलियां चलाई थी, और आखिर में है स्काइज जो कि ग्रुप की इंटेलिजेंस एक्सपर्ट है। इसके बाद माइक केसी से बोलता है कि ब्रो, डील सिर्फ पैसे चुराने की हुई थी, न कि पुलिस वालों पे गोली चलाने की। मर्सर ने कॉप्स पे गोलियां क्यों चलाई थी? तो कैसी मर्सर को अपने पास बुला के अच्छे से झाड़ देता है कि तुम्हारे टूचियापा की वजह से हम सब खतरे में पड़ गए हैं, क्योंकि आज हमसे एक कॉप इंजर्ड हुआ है जो मर भी सकता था, और यकीन मानो कॉप किलर्स का अंजाम अच्छा नहीं होता। पर मर्सर उसकी बातों पे ध्यान नहीं देता। वहीं दूसरी तरफ फिट्स का ट्रीटमेंट हो चुका था, तो अपने दोस्त की ये हालत देखकर नाइट काफी ज्यादा दुखी है। तो वो अपने बॉस ऑफिसर सेंगो से मिलने जाता है, जहां सेंगो नाइट को तसल्ली देता है कि फिक्र मत करो, फिट्स जल्दी ही ठीक हो जाएगा। तो नाइट ऑफिसर सेंगो से रॉबर्ट्स के बारे में पूछने लगता है, जिस पर सेंगो बताता है कि जिन रॉबर्ट्स से तुम्हारा सामना हुआ है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लोग हैं, क्योंकि वो लोग वेल ट्रेंड हैं और वो बहुत ही ज्यादा स्मार्ट भी हैं, जो हमेशा आर्मर ट्रक को लूटते हैं। और खास बात, कल जो चोरी हुई है वैसी चोरी कंट्री में लगातार होती आ रही है। ये चोरियां 4 लोगों की टीम कर रही है। साथ ही जिस सिटी में चोरी होती है उस दिन उस सिटी से एक प्राइवेट प्लेन उड़ान भरता है, और मेरा मानना है कि ये रॉबर्स रॉबरी करके इस प्राइवेट प्लेन से निकल जाते हैं। वैसे इन्वेस्टिगेशन पे पता चला है कि ये प्लेन वीना नाम के शख्स को बिलोंग करता है, जो कि New York based shell company का मालिक है। तो ये नाम सुन के नाइट अलर्ट हो जाता है, क्योंकि वो वीना को पहले से जानता है। इसके बाद नाइट न्यूयॉर्क जाने के लिए रेडी हो जाता है।
जिसके बाद हमें न्यूयॉर्क का सीन दिखाया जाता है, जहां कैसी अपनी फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम एंजॉय कर रहा है। लेकिन अब कैसी की वाइफ को उस पर डाउट होने लगा है, क्योंकि कैसी कोई भी जॉब नहीं करता तो उसके पास इतने सारे पैसे आ कहां से रहे हैं। साथ ही कैसी आजकल ड्रग्स लेने लगा है, जिस बात से कैसी की वाइफ बहुत गुस्सा है। तो कैसी अपनी वाइफ को भरोसा दिलाता है कि मैं सब ठीक कर दूंगा। इसके बाद कैसी अपने बॉस वीना के घर चला जाता है, जहां ब्रेगा नाम का आदमी कैसी को देखकर जरा भी खुश नहीं है। वेल, ब्रेगा वीना का बॉडीगार्ड है। इसके बाद वीना कैसी से लास्ट जॉब के बारे में पूछने लगता है, जिस पर कैसी उसे सारा मैटर बता देता है। तो वीना कहता है कि आगे से संभल के काम करो, मैं नहीं चाहता कि एक दिन पुलिस वाले मेरे घर तक पहुंच जाएं। इसके बाद वीना कैसी को न्यू टास्क दे देता है, जिसमें टीम को एक ऑक्शन होने वाला आइटम चुराना होगा, जिसके बदले वीना टीम को 1.2 मिलियन डॉलर देने वाला है। तो कैसी कहता है कि इस बार हम मर्सर को टीम में नहीं रखेंगे क्योंकि वो आदमी पागल है, मैं उसके साथ काम करना नहीं चाहता। तो वीना सिर्फ इतना ही कहता है कि मुझे सिर्फ काम पूरा चाहिए, बाकी सब तुम्हारा हेडेक है। इसके बाद कैसी अपने दोस्त माइक के घर चला जाता है, जहां पे पार्टी चल रही थी। तो कैसी माइक से जाकर कहता है कि मैंने तुमसे कितनी बार बोला है कि हर चोरी के बाद ऐसी पार्टी देने की जरूरत नहीं है, अगर तुम ऐसा करते रहे तो पुलिस को तुम पर शक हो जाएगा, जिससे तुम खुद तो फंसोगे ही, तुम हमें भी मरवा दोगे। मगर माइक इस बात पे ज्यादा ध्यान नहीं देता। मगर तभी यहाँ पे स्काइज भी आ जाती है, जो कैसी से पूछती है कि आज तुम वीना के घर गए थे ना, उसने कुछ कहा तो नहीं? जिस पर कैसी कहता है कि वीना ने हमारी टीम को न्यू टास्क असाइन किया है, जिसमें हमें एक ऑक्शन हाउस से एक स्पोर्ट्स कार चुराना होगा, जो कि एक एंटीक है। अगर हम ये काम सही से कर लें तो हम रॉबरी और क्राइम छोड़ के प्रॉपर नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं। तो ये सुन के माइक और स्काइज रॉबरी के लिए राजी हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ नाइट और सेंगो वीना के घर तक पहुंच जाते हैं, जहां वीना नाइट को देख के उसे एक ही नजर में पहचान लेता है। तो वो डिटेक्टिव से बोलता है कि मैं तुम लोगों से बात करना नहीं चाहता, अगर तुम्हें बात करनी ही है तो तुम मेरे लॉयर से बात कर सकते हो। तो सेंगो कहता है कि हमें तुम्हारे बारे में सब पता है, तुम पहले पुलिस के लिए इन्फॉर्मर का काम करते थे और अब तुम बिग टाइम बुकी बन चुके हो। मगर वीना इनकी बात का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता, उल्टा वो इनसे रूडली बात करने लगता है। तो इन डिटेक्टिव्स को खाली हाथ ही लौटना पड़ता है, क्योंकि बिना एविडेंस के वो वीना पे हाथ नहीं डाल सकते। पर जब ये लोग बाहर जा रहे होते हैं तब Detective Knight को ब्रेगा नजर आता है, जो कि सिगरेट खींच रहा था। तो नाइट उसके पास चला जाता है, जिसे ब्रेगा पहचान लेता है और वो स्माइल करके कहता है कि अगर तुम आर्मर ट्रक हाइस्ट के केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे हो तो तुम सबसे पहले कैसी रोड्स नाम के बंदे को ढूंढो, तुम्हारा काम आसान हो जाएगा। वैसे एक एडवाइस है कि बेहतर होगा कि तुम वीना से दूर रहो क्योंकि वो बहुत ही खतरनाक आदमी है। साथ ही तुम ये मत भूलो कि वीना का तुम पे एक एहसान अभी भी बाकी है जो तुम्हें कभी ना कभी चुकाना होगा। इसके बाद हमें कैसे रोड्स दिखाया जाता है जो कि मर्सर से ड्रग्स लेने आया है। तो मर्सर उसे नेक्स्ट जॉब के लिए गन दे देता है, पर तभी यहाँ पे दोनों डिटेक्टिव्स आ जाते हैं जिन्हें देखकर कैसी काफी ज्यादा डर जाता है। यहाँ ये तो क्लियर होता है कि कैसी रोड्स पहले स्टार फुटबॉल प्लेयर रह चुका है, मगर किसी वजह से उसे बैन कर दिया गया, जिससे अब कैसी की हालत बिगड़ चुकी है। तो कैसी को देख के नाइट को एहसास हो जाता है कि ये तो वही लोग हैं जिन्होंने फिट्स को गोली मारी थी, लेकिन कोई एविडेंस न होने की वजह से ये लोग कैसी और मर्सर को जाने देते हैं। इसके बाद हमें न्यूयॉर्क का पुलिस डिपार्टमेंट दिखाया जाता है जहां ऑफिसर सेंगो हेल्प मांगने आया हुआ है, क्योंकि वो बिना NYPD को इन्फॉर्म किए न्यूयॉर्क में ऑपरेट नहीं कर सकता। तो वो डिटेक्टिव शिया के पास जाके बताता है कि हम ट्रक हाइस्ट को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, साथ ही हमारे पास एक लीड भी है जो कि कैसी नाम का एक्स फुटबॉलर है जो कि शायद ट्रक हाइस्ट में शामिल है। तो डिटेक्टिव शिया फुल एटीट्यूड में बोलती है कि मुझे अपने सुपीरियर कैप्टन से फाइल मिल चुकी है जिससे मुझे पता चला है कि तुम्हारा पार्टनर जेम्स नाइट है जो कि किसी ठग से कम नहीं है। तो मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकती क्योंकि न तो ये तुम्हारा सिटी है और न ही तुम्हारे पास यहाँ ऑपरेट करने की कोई अथॉरिटी है। तो बेहतर होगा कि तुम सारे क्लू और एविडेंस मुझे देकर यहाँ से दफा हो जाओ। Well guys, as a whole police वाले एक ही कंट्री के लिए काम करते हैं, लेकिन हर सिटी और स्टेट के अलग अलग पुलिस डिपार्टमेंट होते हैं जिनके बीच कंपटीशन और राइवलरी चलती रहती है, जिससे वो लोग एक दूसरे की हेल्प करना नहीं चाहते बल्कि वो एक दूसरे के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करते रहते हैं। इसके बाद हमें वीना का घर दिखाया जाता है जहां वीना को डिटेक्टिव नाइट का कॉल आता है जो वीना से कहता है कि आज मैं कैसी और मर्सर से मिला था and I am sure Fitz को उन दोनों ने ही गोली मारी है। तो अगर मुझे एविडेंस मिल गए कि ये काम उन्हीं का है और तुम उनका साथ दे रहे हो तो मैं तुम सभी को मार दूंगा। तो वीना भी भड़कते हुए कहता है कि मुझे धमकाने से पहले तुम्हें पता होना चाहिए कि मैं जब चाहूं तुम्हें बर्बाद कर सकता हूं, साथ ही तुम्हें ऊपर पहुंचाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। तो बेहतर होगा कि तुम इस केस को इन्वेस्टिगेट करना बंद कर दो और मेरे बारे में भूल जाओ। वहीं दूसरी तरफ बेस में कैसी की टीम ऑक्शन हाउस के ब्लूप्रिंट को देख रही थी ताकि वो रॉबरी और एस्केप प्लान को तैयार कर सकें। पर तभी यहाँ पे कैसी आ जाता है तो स्काइज उसे बताती है कि मैंने उन पुलिस वालों का रिकॉर्ड चेक किया है जो तुमसे मिलने आए थे और यकीन मानो ये दोनों हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि detective Sango police force join करने से पहले CIA के लिए एनालिस्ट की जॉब करता था, साथ ही वो अपने काम में बेस्ट है। और रही बात जेम्स नाइट की, वो पहले मरीन्स में था जिसके बाद वो न्यूयॉर्क पुलिस डिपार्टमेंट में एज अ डिटेक्टिव सर्व कर चुका है। पर 9 साल पहले जेम्स नाइट को फोर्सफुली लॉस एंजलिस ट्रांसफर कर दिया गया, क्योंकि उसने 9 साल पहले जेरी नाम के आदमी को मार डाला था। और खास बात, इस इंसिडेंट के समय नाइट ऑफ ड्यूटी था। वेल, जेरी एक ठग था जिसने एक रॉबरी के दौरान एक बैंक मैनेजर को मार दिया था और खास बात, वो बैंक मैनेजर जेम्स का पिता था। तो 9 साल पहले as a revenge James Knight ने जेरी को मार दिया। मगर हैरानी की बात तो ये है कि लास्ट पर्सन जिसने जेरी को देखा था वो और कोई नहीं बल्कि वीना है। प्रोबेबली वीना ने ही नाइट को जेरी का हाइड आउट बताया था। तो ये सब सुन के माइक कहता है कि हमें जेम्स नाइट से दूर रहना चाहिए, वो बिल्कुल येड़ा है जो कुछ भी कर सकता है। पर कैसी इस बात पे ध्यान नहीं देता, वो तो बस स्पोर्ट कार्ड को चुरा के अमीर होना चाहता है। इसके बाद ये लोग रॉबरी के लिए रिहर्सल करने लगते हैं, लेकिन माइक और कैसी के रिएक्शन स्पीड इस काम के लिए फिट नहीं है, तो ऑक्शन हाउस से स्पोर्ट कार्ड को चुराने का काम स्काइज को मिलता है। इसके बाद जल्द ही ऑक्शन वाला दिन आ जाता है, जिस दिन वीना अपनी गर्लफ्रेंड को लेके ऑक्शन हाउस पहुंच जाता है और यही हाल टीम का भी था, वो लोग भी यहाँ तक पहुंच चुके थे। इसके बाद जल्द ही ऑक्शन चालू हो जाता है, तो स्काइज भी चोरी के लिए रेडी हो जाती है, लेकिन तभी यहाँ पे एक पुलिस ऑफिसर आ जाती है जो स्काइज को देख के उस पर गन तान देती है, क्योंकि उसे यहाँ पे होना नहीं चाहिए था। लेकिन जब वो सिचुएशन को रिपोर्ट कर रही होती है तब स्काइज मौका पाके इस लेडी को नॉकआउट कर देती है, जिसके बाद वो टीम को इन्फॉर्म करती है कि ऑक्शन में अंडरकवर कॉप्स मौजूद हैं, तो बी केयरफुल। पर कैसी ऑर्डर देता है कि प्लान को फॉलो करो, तो स्काइज अपने काम पे लग जाती है और इसी समय कैसी सिक्योरिटी रूम जाके गार्ड को अपने कंट्रोल में कर लेता है, जिसके बाद वो गार्ड के थ्रू पिछले 1 घंटे की सीसीटीवी फुटेज को डिलीट करवा देता है। वहीं ऑक्शन हाउस में स्पोर्ट्स कार्ड की नीलामी चालू हो जाती है, पर तभी यहाँ की लाइट्स कट जाती हैं, जो कि केसी का काम था। तो लाइट के जाते ही स्काईज स्पोर्ट कार्ड लेके भागना चालू कर देती है, लेकिन तभी उसके सामने वीना आ जाता है, जिसे कार्ड दे के स्काईज यहाँ से भागने लगती है, जिसका ऑब्वियसली पीछा किया जाता है। लेकिन तभी कैसी को एहसास होता है कि उनका कम्युनिकेशन सिस्टम कट हो चुका है, यानी कि स्काईज अब उनकी बातें सुन नहीं सकती। ऑब्वियसली कोई इनके प्लान की धज्जियां उड़ा रहा है। वहीं दूसरी तरफ जब स्काईज मेन डोर से भागने वाली थी तब पुलिस यहां पे आके उसे गन पॉइंट पे ले लेती है, जिससे स्काईज पकड़ी जाती है। वहीं कैसी और माइक डर के मारे यहाँ से भाग जाते हैं, तो माइक भड़कते हुए कैसी से कहता है कि यहाँ पे मर्सर की जरूरत थी जो डिस्ट्रैक्शन क्रिएट कर सके, मगर तुम्हें तो उसके बिना ही काम करना है। अब देख लो स्काईज पकड़ी गई है और यही हाल हमारा भी होना है। इसके बाद जल्द ही डिटेक्टिव नाइट और सेंगो भी ऑक्शन हाउस तक पहुंच जाते हैं, जहां इन्वेस्टिगेशन चालू हो चुकी थी। तो नाइट को वीना दिख जाता है, जिस पर नाइट कहता है कि अगर इस चोरी में तुम भी शामिल हो तो मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। पर वीना नाइट का पुलिस बैज चेक करने के बहाने से नाइट के बैज के पीछे स्पोर्ट कार्ड लगा देता है, जिसके बाद वो नाइट से कहता है कि इस बिल्डिंग से मुझे सेफली बाहर ले जाओ, वरना मेरा आदमी हॉस्पिटल में तुम्हारे साथी फिट्स को मार देगा। तो अपने दोस्त के जान के खातिर नाइट वीना को बिना पुलिस चेक के बाहर ले जाता है। पर यह सब सीन ऑफिसर सेंगो देख लेता है, जो नाइट पे भड़कते हुए बोलता है कि तुम्हें पता है जो चोर पकड़ी गई है उस पर स्पोर्ट कार्ड नहीं मिला है, यानी कि स्पोर्ट कार्ड ऑक्शन हाउस में मौजूद लोगों में से किसी एक पे है, पर तुमने वीना को बिना सर्च के जाने दिया। नाइट, तुम एक करप्ट कॉप हो, तुम इस पुलिस बैज को डिजर्व नहीं करते। मैं अब हायर अप्स को तुम्हारी रिपोर्ट करने वाला हूं। मगर नाइट उसकी बात पे ज्यादा ध्यान नहीं देता, क्योंकि वो तो पहले से ही बर्बाद है। वहीं माइक कैसी से पूछता है कि हमें हर हाल में स्काइज को बचाना होगा, तो कैसी वीना को कॉल करके हेल्प मांगने लगता है ताकि वो अपने रिसोर्सेज का यूज करके स्काइज को आजाद करवाए। पर वीना को स्काइज की जरा भी फिक्र नहीं है, वो तो स्काइज को मरवाना चाहता है ताकि वो अपना मुंह न खोल दे। पर तभी यहाँ पे कुछ बैड गाइस आ जाते हैं जो माइक पे गोलियां चलाने लगते हैं, जिससे माइक बैडली इंजर्ड हो जाता है। तो जब बैड गाय उसे मारने के लिए पास आता है तो माइक एक बॉम्ब एक्सप्लोड करके उस बैड गाय को मार देता है। कैसी भी इस धमाके को सुन के बाहर आ जाता है तो वो देखता है कि माइक तो मर चुका है। इसके बाद कैसी को पता चलता है कि ये हमला तो वीना ने करवाया है, जो अब कैसी की टीम को मरवा के सभी एविडेंस मिटाना चाहता है। तो वो जल्दी से अपनी वाइफ को कॉल करके अलर्ट कर देता है कि जल्दी से घर को छोड़ दो और किसी होटल में जाके छुप जाओ। वेल, कैसी को लगता है कि वीना उसे पकड़ने के लिए उसकी फैमिली का यूज कर सकता है। वहीं दूसरी तरफ डिटेक्टिव सेंगो से पुलिस चीफ सिया मिलने आती है, जहां सिया डायरेक्टली पूछती है कि क्या नाइट एक डर्टी कॉप है, जिसका सेंगो के पास कोई भी जवाब नहीं था। वो बस इतना ही कहता है कि नाइट एक ट्रू वॉरियर है जो कभी भी गलती नहीं करता। प्रोबेबली वीना के पास कुछ ऐसा है जिसके थ्रू वो नाइट को फोर्स कर रहा है। जल्द ही उसे एहसास हो जाता है कि वीना ने प्रोबेबली फिट्स को मारने की धमकी दी होगी, लेकिन इस सब से सिया को कोई फर्क नहीं पड़ता। वो तो भड़कते हुए बोलती है कि जेम्स नाइट ने एक क्रिमिनल को जाने दिया है, जबकि हम वीना को विद एविडेंस पकड़ सकते थे। हो न हो नाइट एक करप्ट कॉप है, और अगर अब नाइट इस केस और वीना के आसपास भी नजर आया तो कसम से मैं नाइट को ठिकाने लगा दूंगी। नेक्स्ट डे नाइट एक बार में ड्रिंक करने जाता है तो उसे अपना पास्ट याद आ जाता है, जहां उसके घर पे दो बैड गाइस घुसाए थे जिन्होंने नाइट के सामने ही उसके पिता को मार डाला था। और तब नाइट बस छोटा सा बच्चा था, तो उसने अपनी पूरी लाइफ अपने पिता के किलर जेरी को ढूंढने में लगा दी। और जब Knight as a police job कर रहा था तब उसे एक दिन वीना का कॉल आता है जो नाइट को जेरी की लोकेशन बता देता है। तो नाइट जेरी के पास जाके उसे जान से मार देता है।
लेकिन इस इंसिडेंट को वीना ने रिकॉर्ड कर लिया था, जो अब नाइट को धमकी देता रहता है। वहीं प्रेजेंट में कैसी से मिलने मर्सर आ जाता है, जिसे कैसी बताता है कि कल रात माइक मारा गया और ये काम वीना ने ही करवाया है। वो अब उन सभी लोगों को मरवा रहा है जो वीना की पोल खोल सकते हैं। तो कैसी को समझ में आ जाता है कि जिंदा रहने का सिर्फ एक ही तरीका है, उसने वीना को ढूंढ के मारना होगा, मगर वीना तक पहुंचना काफी मुश्किल है। तो मर्सर पूछता है कि वो स्पोर्ट कार्ड कहाँ है, अगर वो मिल जाए तो वीना तक पहुंचना आसान है। तो कैसी कहता है कि स्पोर्ट कार्ड प्रोबेबली पुलिस के पास है। वेल, कैसी को अंदाजा नहीं है कि रॉबरी के बाद स्काइज ने स्पोर्ट कार्ड वीना को दे दिया था और अब ये दोनों पुलिस स्टेशन को इन्वेड करके स्पोर्ट कार्ड चुराना चाहते हैं, क्योंकि वीना इस कार्ड को लेने जरूर आएगा, तब उसे मारा जा सकता है। वहीं सेंगो नाइट से मिलने जाता है और कहता है कि मुझे इस केस को सॉल्व करने में तुम्हारी मदद चाहिए, मगर नाइट उसकी बात पे ध्यान नहीं देता क्योंकि वो फिट्स को खतरे में डालना नहीं चाहता। इसके बाद जल्द ही हैलोवीन डे आ जाता है, जिस दिन मर्सर मास्क पहन के एक बैंक में घुस जाता है। वेल, वो यहाँ पे रॉबरी करने का नाटक करने वाला है, जिससे पुलिस का ध्यान भटक जाएगा, जिसका फायदा उठाकर कैसी पुलिस स्टेशन से कार्ड चुरा सकता है। इसके बाद मर्सर तमाशा करके बैंक के बाहर चला जाता है, जहां काफी सारी पुलिस आ जाती है। तो मर्सर छुपने पे मजबूर हो जाता है। जल्द ही सेंगो भी यहाँ पे आ जाता है। तो जब मर्सर पुलिस पे गोलियां चलाते हुए आगे बढ़ रहा होता है, तब सेंगो उसे गोलियों से भून देता है, जिससे मर्सर मारा जाता है। जिसके बाद वो पुलिस रेडियो पे रिपोर्ट कर देता है कि कैसी नाम के आदमी पे नजर रखो, अगर वो नजर आए तो उसे अरेस्ट कर लो। वहीं कैसी पुलिस स्टेशन तक पहुंच चुका था, जहां वो मास्क पहन के पुलिस स्टेशन में एंटर कर जाता है। आखिर हैलोवीन डे जो है, और फिर वो अंदर जाके स्पोर्ट्स कार्ड ढूंढने लगता है, पर तभी नाइट यहाँ पे आके उसे गन पॉइंट पे ले लेता है, पर न जाने क्यों वो कैसी को स्पोर्ट कार्ड दे देता है। साथ ही वो कैसी को सेफली स्टेशन से बाहर ले आता है, जहां वो कैसी को अपने कार के ट्रंक में बंद कर देता है और वो खुद कैसी का मास्क पहन के कार ड्राइव करने लगता है। इसके बाद वो कैसी को लेकर वीना के घर की तरफ जाने लगता है, जहां वो एक एक करके वीना के गार्ड्स को मारने लगता है। तो गार्ड्स वीना को इन्फॉर्म कर देते हैं कि नाइट यहाँ पे आ चुका है। तो वीना सीसीटीवी पे देखता है कि मेन डोर पे कैसी आया हुआ है, जिसके पास नाइट का पुलिस बैज है, जिसमें वीना ने स्पोर्ट कार्ड छुपाया था। तो वीना ब्रिगा से कहता है कि क्या तुम मेरे लिए कैसी को मार सकते हो, जिसके लिए ब्रिगा मान जाता है और इसका अंदाजा कैसी को भी था। तो वो ब्रिगा को देखते ही उससे भिड़ जाता है। इसी समय वीना अपने ठग से कहता है कि फिट्स को मार दो और उसके बाद कैसी की फैमिली को हॉस्टेज बना लो। तो वीना का ठग फिट्स को मारने चला जाता है, लेकिन तभी फिट्स को होश आ जाता है, और वो टूटी फूटी हालत में भी इस ठग को ठिकाने लगा देता है। आखिर वो एक पुलिस वाला जो है। वहीं दूसरी तरफ कैसी और ब्रेगा के बीच में तगड़ी फाइट चल रही थी, लेकिन वीना यहाँ पे आके इन्हें मारने की कोशिश करता है, पर तभी यहाँ पे नाइट आ जाता है जो फिर वीना को भून डालता है। यानी इस बैड गाय का दी एंड हो चुका है। वहीं जब ब्रेगा कैसी को मारना चाहता था तब नाइट पीछे से आके ब्रेगा को ही मार देता है, जिससे कैसी की जान बच जाती है। इसके बाद कैसी यहाँ से भाग जाता है, या शायद नाइट ने ही उसे इंटेंशनली जाने दिया है। जल्द ही यहाँ पे पुलिस आ जाती है जो फिर नाइट को अरेस्ट कर लेती है। आखिर नाइट ने बिना अथॉरिटी के खून किया है। वहीं दूसरी तरफ कैसी की वाइफ और बेटी मौज मस्ती कर रहे थे, तो उनसे मिलने कैसी आ जाता है, पर तभी पुलिस वाले यहाँ पे आके कैसी को अरेस्ट कर लेते हैं। तो ये सब देख के उसकी वाइफ और बेटी बहुत दुखी हैं और इसी सीन के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। सो अभी के लिए गुड बाय।